Hello friends, indian agri vlog channel पर आप सभी को स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आज जिस चीज़ के बारे में बात करूंगा और वो है दोस्तों आलू का खेती। हम लोग हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा आलू का ही खेती होता है, इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि आलू के बारे में थोड़ा सा आप लोगों को बता दूँ और आलू का खेती हम लोग किस तरीके से करते हैं वो भी मैं आप लोगों को थोड़ा बताऊंगा इस वीडियो में। तो मैं सबसे पहले ये बता दूं कि हमारा जो प्रोसेस है, हम लोग जिस तरीके से खेती करते हैं, इस प्रोसेस को आप लोग क्यों सुनेंगे, आप लोग क्यों जानेंगे। तो दोस्तों इसका रीज़न यही है कि मैं कोई ऐसा हूँ नहीं कि मैं कोई कृषि कृषि विशेषज्ञ हूँ कि मैं खेती बाड़ी के रिलेटेड मैं बहुत कुछ जानता हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। मैं इसके बारे में मेरा जो प्रैक्टिकल नॉलेज है, मेरा जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है, मैं उस चीज़ को आप लोगों को आ, साथ उस चीज़ का शेयर कर सकता हूँ, ठीक है। इसलिए मैं सोच रहा हूँ। और हमारे यहाँ का अगर प्रोडक्शन माने तो आलू एक एकड़ में आप लोगों को एक एकड़ में हमारे यहाँ तीन बीघा होता है और तीन बीघा एक बीघे में हम लोग एक सौ चालीस तक, एक सौ चालीस से एक सौ पचास पैकेट, यानी कि पचास किलो का पैकेट एक सौ चालीस से पचास पैकेट तक प्रोडक्शन ले रहे हैं। तो मुझे लगता है कि हम लोग जितना प्रोडक्शन ले रहे हैं आ, किसी और जगह से मुझे लगता है कि बेहतर है, अच्छा है। यानी क्योंकि दोस्तों मैं बहुत ऐसे जगह पर पूछताछ करके मुझे पता चला, जानकारी लेके पता चला कि आ, दूसरे किसी जगह से हमारे यहाँ का प्रोडक्शन थोड़ा ज़्यादा होता है। तो इसीलिए मैं सोच रहा हूँ कि ये हम लोग जिस सिस्टम से, हम लोग जिस प्रोसेस से खेती बाड़ी करते हैं, आलू का विशेष करके आलू का खेती करते हैं, वही मैं आप लोगों को किस तरीके से हम लोग करते हैं वही मैं आप लोगों को थोड़ा सा बताने का कोशिश करूंगा इस चैनल पर। तो दोस्तों सबसे पहली बात ये कि ये मान लीजिए, ये याद रखिएगा कि एक एकड़ में हमारे यहाँ तीन बीघा होता है, ठीक है। और एक बीघे में, एक बीघे में हम लोग सबसे पहली बात इसमें हम लोग तीन बोरी, तीन बोरी दस छब्बीस छब्बीस एन पी के देते हैं, पचास किलो का पैकेट तीन पैकेट देते हैं, यानी कि डेढ़ क्विंटल हम लोग एक बीघे में एन पी के सार देते हैं, एन पी के का खाद देते हैं, जो कि है दस छब्बीस छब्बीस। वो देने के बाद उसके साथ और थोड़ा बहुत देते हैं, वो जो जिंक जाइम होता है वो थोड़ा बहुत देते हैं और बहुत कोई ऐसा नहीं भी देते हैं।
और उसको देने के बाद हमारे यहाँ पर क्या करते हैं, ट्रैक्टर चला देते हैं। ठीक है, ट्रैक्टर चलाने के बाद अब लोग हम लोग क्या करते हैं कि ट्रैक्टर चलाने के बाद उसको प्रिपेयर करके उसमें दाग दे के उसको उसमें फिर एक आलू को काट के लगभग वही आपका मान लीजिए कि दो से चार तक ऐसा पौधा जब छोटा छोटा करके काटते हैं और उसको लगाते हैं, यानी कि उसका लगाने का गैप अगर बात करें तो वही पाँच से छः इंच की दूरी पे एक एक पौधा हम लोग लगाते हैं। एक एक आलू को हम लोग बीजा को बसाते हैं और लाइन बाय लाइन, जैसे कि देख पा रहे हैं ये है एक लाइन, उस तरीके से हम लोग ये 18 इंच का गैप का लाइन हम लोग देते हैं। और इसमें देने के बाद इसमें जो ड्रेन देख पा रहे हैं, ये जो ड्रेन देख पा रहे हैं, ये ड्रेन में हाल चला देते हैं। हाल से वो आलू का लाइन जो है वो ढक जाता है, आलू बीजा जो है वो ढक जाता है। उसके बाद इसमें ऐसे ही छोड़ देते हैं और उसके बाद जो है उसको ऊपर से एक एक स्प्रे करना पड़ता है। वो है आपका घास, जो घास वगैरह जो रहता है उसको मारने में जो विनाश हम लोग यूज़ करते हैं वो स्प्रे कर देते हैं। और उसके बाद इसमें सबसे महत्वपूर्ण काम हम लोगों को, सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे ज़्यादा कठिन काम हम लोगों को वही है कि इसमें मट्टी चढ़ा मिट्टी चढ़ाना पड़ता है, ड्रेन से मिट्टी को उठाना पड़ता है आयल पर। तो ये कम करने के बाद उसमें हम लोग पानी देते हैं। तो ये जो देख पा रहे हैं, ये इस ज़मीन पर दो बार पानी दे चुके हैं ऑलरेडी। और एक उसके पहले स्प्रे के बाद और एक स्प्रे कर किया है इसमें, और वो है आपका विटामिन का थोड़ा इसमें इस, स्प्रे किया था इसमें। विटामिन स्प्रे करने के बाद थोड़ा सा ग्रोथ, पौधा का ग्रोथ लाने के लिए स्प्रे किया था। और उसके बाद अभी आज मैं आया हूँ थर्ड स्प्रे करने, तीसरे बार स्प्रे करने इस ज़मीन पर। तो इस बार मैं क्या क्या स्प्रे करूँगा वो भी आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये स्प्रे करूँगा दोस्तों, यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये है बाइकिल का एमको कंपनी का इंसेक्टिसाइड, जैसे कि ये वाला देख पा रहे हैं, ये है इंसेक्टिसाइड, यानी कि कीट पतंग को मारने के लिए। और और एक हम लोग ये जो देख पा रहे हैं सिंजेंटा कंपनी का एबिक, ये है डाइथेन फंगिसाइड। और फंगिसाइड क्या है कि हम लोग जितना सारा स्प्रे करेंगे ना, सब में थोड़ा थोड़ा करके फंगिसाइड हम लोग सब स्प्रे में देते हैं।
और उसके साथ और एक स्प्रे करूँगा उस और ये है आपका स्टिकर तो देना ही पड़ता है हर एक, यानी कि पत्ते पर, मतलब पत्ते में ये जो है स्प्रे वो थोड़ा सा छिपक जाए, छिपकने के लिए वो स्टिकर हम लोगों को इस्तेमाल करना पड़ता है। तो दोस्तों इस तरीके से हम लोगों को लगभग सात से आठ बार पानी देना पड़ता है और स्प्रे भी उसी तरह पाँच से छः बार, छः से सात बार तक स्प्रे करना पड़ता है। और उसके बीच में जब हम लोग मिट्टी चढ़ाते हैं ना, जब हम लोग ड्रेन बनाते हैं, नाली या का नाली बनाते हैं, वो कोदाल से, कोदाली से नाली बनाते हैं। नाली बनाने से पहले हम लोग थोड़ा बहुत वही एक बीघे में, मान लीजिए कि एक बीघे में हम लोगों को बीस से पच्चीस किलो तक यूरिया सार इसमें, यूरिया का खाद इसमें देना पड़ता है, और कुछ नहीं। मैं बहुत सारा ऐसा वीडियो में भी देख पा रहा हूँ कि बहुत जगह पर ऐसा भी हो रहा है कि आ, बाद में खाद देना, खाद देते हैं बहुत सारे लोग, लेकिन हमारे यहाँ उस तरीके से कुछ नहीं करना पड़ता है। और आ, स्प्रे भी आ, स्प्रे भी अलग-अलग करना पड़ता है सिचुएशन के हिसाब से। अगर पौधा मान लीजिए कि बहुत ग्रोथ कम कम आ रहा है तो उसमें थोड़ा विटामिन दो बार इस्तेमाल करना पड़ता है। और मान लीजिए कि पौधा सबसे ज़्यादा बहुत ज़्यादा ग्रोथ हो चुका है तो उसको रोकने का भी काम का एक स्प्रे होता है, उसमें वो भी करना पड़ता है, जिसको हम लोग कस्टोडिया कहते हैं। आ, और ऐसा सिचुएशन के हिसाब से करते हैं। और ये है दोस्तों हमारे यहाँ का प्रोसेस। तो सबसे ज़्यादा हमारे यहाँ पर आलू खेती होता है, इसलिए मैं आप लोगों को बताने का कोशिश किया। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ये देख पा रहे हैं, ये है टैंकी, इस टैंकी से मैं स्प्रे कर रहा हूँ। तो ये है तो दोस्तों देख पा रहे हैं, ये है खेत, छोटा छोटा करके हमारे यहाँ पर खेत होता है। एक दाग में मान लीजिए कि एक बीघे दो बीघे से ज़्यादा होता नहीं है, मतलब काफ़ी लोगों का। तो छोटा छोटा करके खेत, इसीलिए काफ़ी जगह जगह दूर दूर जाके स्प्रे करना पड़ता है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले और नए एक वीडियो के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को कुछ जानकारी मिली होगी। और इस मेरा हमारा यहाँ का जो प्रोसेस है, काफ़ी जगह का मतलब अलग-अलग प्रोसेस तो होता ही है। तो मैं आपको आप लोगों को हमारे यहाँ का प्रोसेस दिखाने का कोशिश किया और मुझे लगता है कि हमारे यहाँ किसी और जगह से थोड़ा बहुत अच्छा प्रोडक्शन हो रहा है, तो इसीलिए मैं बताने की कोशिश किया। मैं कोई ऐसा किसी विशेषज्ञ तो नहीं हूँ, लेकिन मेरा जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है वो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले और नए एक वीडियो के साथ। और आप लोगों का वहाँ पर आलू का खेत होता है कि नहीं वो भी बताइए मुझे कमेंट करके, और कितना प्रोडक्शन हो रहा है हाईएस्टली कितना प्रोडक्शन जा रहे हैं वो भी बताने का बताइएगा मुझे कमेंट पे, तो कि मुझे आ, पता चले कि, कि इस तरीके से कहाँ पर खेती कैसे होता है। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले और नए एक वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहिएगा, अच्छे से रहिएगा और इस चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं अगले और नए एक वीडियो के साथ। धन्यवाद।